दुश्मन कितना भी छुपले आई एफ के इस हतियार से बच नहीं पाएगा क्यों क्योंकि इस हतियार को बनाया है भारत की डियों ने एंडियन एरफोर्स के लड़ाको वुमानों की ताकत और बढ़ गई है अब उन्हें ऐसी टेक्नीक से जोड़ दिया गया है जिसकी दुश्मन की हालत पस्त करने की पुकता इंतिजाम है दुश्मन किसी भी तरह से छिपले उसे यह बम खोच कर खतम कर देगा इस आदुनिक हतियार के दो परिश्ण हुए है पहला 28 अक्टूबर को और दूसर 3 अवर 2021 को मतलब परसो दोनों ही परिश्ण के इस हतियार ने शफलता पूर्वक हसिल कर लिए सेटलाइट नेवियेशन और एलेक्ट्रो अप्टिकल सेंसर का टेस्ट भी शफल है साथी साथ इसके में और एक अडिश्ण इंफर्मेशन आपको मैं देदू पहली बार एलेक्ट्रो अप्टिकल सीकर राधारित उडान सफल रही है और 100 किलोमेटर से अधिक इसकी मारक छुमता है भारती वायू सेना के लड़ाकों विवानों के ताकत बढ़ गई अब उन्हें ऐसी तक्निक जोड़ दिया गया है जो उन्होंने अभी किसी वी देश के पास इतनी भी तक्निक उसमें सबसे खास तक्निक में से यह तक्निक आती है साथी साथ मैं आपको और रिक चीज़ वाले को पहली पहली बार सब्सक्राइब को टेस्ट किया गया था एलेक्ट्र ऑप्टिकल सेंसर को स्वदेशी रूप से विक्सिक्त किया गया इस सभी परिक्षण राजिस्थान के जैसल मेर में इस सिथ पोकरण में हुए हैं ठीक है मैं आपको इसके पहले भी बहुत सारी वीडियो में बता चुक डमी जो है इसका एक डमी मनाएगा था दुश्मन को हतियार में पुरी तरीके से निष्टे नाबुत कर दिया था और यह अधिक्तम जो है अगर इसकी हाई रेंज की बात करता है तो 100 किलमेटर की दूरी पर दुश्मन के अड़ों को खतम कर सकता है दमखम रखता है नई न कुलता लॉंचर ने हतियार की सुचारू रिलीज और निष्काशन को शही तरीके से पूरा किया है साधी साथ जो इसमें महारत हासिले डियाडी को उस महारत पर एयर फोर्स की और एक महारत चड़िये इस पर आपका क्या मनना में कमेंट करके जरूर बताए